दोस्तों, अभी आपने देखा कि किस तरह से जो संसद की कार्यवाही होती है उसमें हंगामा करने वाले बानवे सदस्यों को ना सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन इस चीज़ को देख करके बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो विपक्ष के लोग हैं, विपक्ष के जो तलवे चाटने वाले जो पत्रकार हैं ना, उनके पिछवाड़े मिर्ची लग रही है और उनके द्वारा यही बोला जा रहा है कि ये जो हिटलर शाही जो होता है ना कि तानाशाही हो रहा है, हिटलर के जैसा काम किया जा रहा है, ऐसा बोला जा रहा है। लेकिन उन चुतियों को एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है कि साले वो लोग प्रतिनिधि बन करके, जनता के प्रतिनिधि बन करके संसद में जाते हैं ताकि वहाँ पर कुछ नए कानून को लाया जा सके, उनके द्वारा कुछ आवाज़ उठा करके कुछ देश के विकास के लिए काम किया जा सके। लेकिन साले चुतिए लोग जो जिसे हम विधायक बोलते हैं, जिसे हम संसद बोलते हैं, सांसद बोलते हैं, और वो संसद में जाते हैं ताकि वहाँ पर कुछ नए नियम कानून बनाए, लेकिन इनकी इतनी बचकाना हरकत, इतनी घटिया नीति होती है कि साले ये लोग स्पीकर को कुछ नहीं बोलने देंगे। जब यदि सत्ता पक्ष के किसी के द्वारा यदि कोई बिल पेश किया जाता है तो उस बिल को फाड़ देंगे, उस बिल पर थोड़ा सा चर्चा नहीं होने देंगे। और इतने घटिया तरीके से इन लोगों के द्वारा ऐसा काम किया जाता है कि एकदम बिना डिसिप्लिन और बिना अनुशासन के, मतलब इन्हें कोई मतलब ही नहीं है कि हमें देश में कुछ नया कानून लाना है, यानी कि क्लास चल रहा है और क्लास को ये लोग भंग करा देते हैं। तो सोचिए कि ऐसे लोगों के साथ और क्या करना चाहिए। ऐसा तो नहीं है ना कि उन्हें अगरबत्ती दिखाएंगे, तो ऐसे लोगों को सिर्फ और सिर्फ यही सज़ा देनी चाहिए और उसे जितना दिन हो सके ना उसे सस्पेंड नहीं किए जा किया जाना चाहिए, ताकि वो लोग कभी भी ऐसे जो अच्छे अच्छे जो नियम कानून बनाने होते हैं तो उस चीज़ में अड़ंगा ना डाल पाए। लेकिन सबसे दोगलई यहाँ पर ये हो जाती है ना कि लोगों के द्वारा केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहराया जाने लगता है कि केंद्र सरकार तानाशाह हो गई है, लोगों को सस्पेंड कर दे रही है, किसी को कुछ बोलने नहीं देती है। और इल्ज़ाम ये लगाया जा रहा है कि जब कोई कुछ बोलता है, सत्ता को कुछ अगर बोलता है तो सत्ता पक्ष गुस्सा से ऐसा काम करता है। लेकिन इनकी ऐसी नियति है, ऐसी घटिया सोच है कि ये लोग कभी भी किसी भी यदि सत्ता पक्ष के द्वारा कोई भी बिल यदि लाया जाता है ना, तो इस बिल पर ये लोग इतना आ, मतलब इतना उग्र हो जाते हैं और किसी भी प्रकार से चाहते हैं कि ये जो बिल है वो कभी न पास हो। और ऐसे ही यही कारण है कि इन लोगों के द्वारा ऐसा संसद में हंगामा किया जाता है ताकि आ, कोई भी बिल हो वो पास ना हो सके। तो मैं तो कहूँगा कि जो स्पीकर के द्वारा किया गया है ना, वो बहुत ही अच्छा कार्य किया गया है और यही कार्य हमेशा होते रहना चाहिए, तभी ऐसे लोगों को समझ में आएगी कि हमें संसद भवन कोई क्लास नहीं है, कोई बच्चों का खेल का मैदान नहीं है कि वहाँ पर जैसे मन वैसे उग्र प्रदर्शन करें और कोई भी बिल पास ना होने दें।